हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। जीएस यूनिकोड में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। हम बात करेंगे nios Deled को लेकर बड़ी अपडेट किया। जैसा कि आपको बता दें, nios Deled पटना हाई कोर्ट में एक और केस दर्ज हुआ है। उस केस में क्या है, केस क्या कैसा, मतलब किस परिप्रेक्ष्य में केस किया गया था, तो कहीं ना कहीं आप देखेंगे जब से सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आता है तब से nios Deled के हर हाई कोर्ट में कहीं ना कहीं केस देखने को मिल रहा है। इसी बीच पटना हाई कोर्ट में एक केस दर्ज होता है जिसकी सुनवाई भी हो चुकी है। आप देखेंगे तो C W C J number है और उसके बाद one three nine three five serial number या केस नंबर, जिसकी बारह तारीख को सुनवाई हुई। उसके बाद इसका जजमेंट भी आ चुका। हम चले पहले चलते हैं पटना हाई कोर्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पर हम आएंगे तो यहाँ पर हम केस स्टेटस चेक करते हैं। पहले केस सिविल केस स्टेटस, तो इसमें जो हम डालेंगे, आप यहाँ पर देख लीजिए सी डब्ल्यू सी नंबर, हाँ C W C J C number, case number डाल देंगे one three nine three five, तभी सारी डिटेल हमारे सामने खुल के आएगी। केस क्या है दो हज़ार चौबीस का है। उसके बाद कैप्चर कोड डाल दिया टू सेवन ज़ीरो। उसके बाद हमने सर्च किया। सर्च करने के बाद ये केस आपके सामने, हाँ एक मिनट, ये खुल के आ गया। देखेंगे तो the high court of Patna, आप यहाँ देखेंगे तो ये क्या ऑन है, रमन कुमार ने केस किया है। और इसमें देखेंगे रिस्पोंडेंट कौन है, थोड़ा सा आपको थोड़ा सा दिख नहीं रहा क्योंकि कंप्यूटर की स्क्रीन पे हम इतना नहीं फोकस कर पा रहे हैं। तो आप देखेंगे हाँ यहाँ पर केस है स्टेट ऑफ बिहार रमन कुमार जी, और केस अब इसकी सुनवाई कल हुआ था और इसमें जो पिटिशनर एडवोकेट हैं लालमणि शर्मा जी हैं। और अब इसमें कल की सुनवाई हुई थी, जो हियरिंग डेट थी बारह सितंबर दो हज़ार चौबीस को केस की सुनवाई होती है। तो इस सुनवाई में क्या निकल के आता है, तो कहने का मतलब ये केस आप जब से देखेंगे तो बिहार में लगातार भर्तियां आ रही हैं, चाहे वो प्राइमरी से लेके प्रिंसिपल तक की। तो इसी में प्रिंसिपल की भर्ती को लेके इसमें रेगुलर डीएलएड जो को उनको भाई कहा गया कि जब इनका डिग्री अमान्य हो गई nios Deled को, तो इनको भर्तियों में, फ्रेश भर्तियों में क्यों शामिल किया जा रहा है, इस परिप्रेक्ष्य में ये केस किया गया था। तो एन आई एस के विद्यार्थियों ने भाई उस पर भी केस किया है। तो वही केस है इसमें एक सुनवाई हो चुकी है, उसके आर्डर आया है, इसके बारे में बात करेंगे। इसमें देखेंगे नंबर ऑफ पिटिशनर कौन कौन है और केस का क्या स्टेटस है, पूरी चीज़ें हम लोग डिटेल में बात करते हैं। पहले थोड़ा देख लेंगे इसमें, और पिटिशनर बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं जो मेन पिटिशनर हैं जिन्होंने केस किया है उसको। अब आप देखेंगे ये आर्डर, आर्डर की कॉपी है जो कल की सुनवाई होती है। और इस, इस आर्डर में क्या क्या मेंशन किया गया, देखें बारह नौ दो हज़ार चौबीस को का हियरिंग लर्न कॉन्फ्रेंस पिटिशनर, मतलब कॉन्फ्रेंस के थ्रू इसकी सुनवाई होती है। चलिए इस आर्डर को हम हिंदी में कन्वर्ट करते हैं। चलिए एक बार हिंदी में अब जब थोड़ा सा जूम कर देते हैं। हाँ, पटना उच्च न्यायालय सिविल रिट क्षेत्राधिकार मामला संख्या one three nine three five oblique two thousand twenty three, Raman Kumar versus state of Bihar राज्य अथवा अन्य। याचिकाकर्ता प्रस्तुतिकरण प्रतिवादी देखेंगे तो मिस्टर लाल मनी शर्मा एडवोकेट है, श्री के के पी गुप्ता जी पी जो कि श्री एडवोकेट जी हैं। अब आप इसमें देखेंगे, न्यायालय माननीय न्यायमूर्ति अंजनी कुमार शरण, मौखिक आदेश बारह नौ दो हज़ार चौबीस का, कल का कहने का मतलब बारह नौ दो हज़ार चौबीस का है। याचिकाकर्ता की विद्वान अधिवक्ता अधिवक्ता जो वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से उपस्थित हुई, राज्य के विद्वान अधिवक्ता B B P S C के विद्वान वरीय अधिवक्ता तथा एन सी टी के विद्वान अधिवक्ता को सुना गया, जो एन सी टी, जो इसमें एन सी टी के संस्थान के वकील थे उनको सुना गया। बी पी एस सी के विद्वान अधिवक्ता ने वर्तमान मामले को संक्षिप्त जवाबी हलफनामा दाखिल करने के लिए दो सप्ताह का समय देने के अनुरोध किया। इस मामले को छब्बीस नौ दो हज़ार चौबीस को प्रस्तुत करेंगे। कहने का मतलब अंजनी कुमार शर्मा जी जो कि एडवोकेट है, ओ सॉरी, जो कि वहाँ के जज थे, तो उनके सामने केस सुना गया। तो कहीं ना कहीं अब आपको बता दें कि ये उस वही केस में जो प्रिंसिपल का केस है या फिर लोग उसमें कि भाई इनको फ्रेश भर्तियों में शामिल ना किया जाए, किसको, एन आई एस के जितने भी साथी हैं, तो उसके लिए केस था। अब देखिए इस केस में आगे क्या होता है। अगर इस केस में देखिए जब तक अभी और भी है रिव्यू पिटीशन, ट्रांसफ़र पिटीशन, उनमें कोई अच्छा फैसला नहीं आता तब तक ऐसे केस चलते रहेंगे और जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है वही तब तक वैलिड रहेगा क्योंकि एन आई एस को अमान्य करने वाला। अब देखेंगे इसकी तारीख आप देखें रहेंगे छब्बीस नौ दो हज़ार छब्बीस सितंबर को लगी है, क्योंकि अब देखिए छब्बीस सितंबर के साथ पहले से आपको देखेंगे ट्रांसफ़र पिटीशन है, रिव्यू पिटीशन की भी डेट नहीं आई है। विद्यार्थी एकदम हताश परेशान करे तो करे क्या, क्योंकि भर्तियां निकलती जा रही हैं, ज्वाइनिंग रुकी हुई है। बड़ी के बी एस में देखेंगे तो इसी तरह विद्यार्थियों को कितनी बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। और इसमें ना सरकार कुछ कर रही है, ना हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट कुछ कर रहे हैं, बस केस चल रहे हैं, एडवोकेट को पैसे दिए जा रहे हैं, वो अपना केस डेट पे डेट लगती जा रही है। तो अभी तक की यही खबर थी। वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। शिक्षक भर्ती पल पल की अपडेट के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जैसे कोई न्यूज़ आती है हम वीडियो के माध्यम से सूचित करते हैं। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद साथियों, नमस्कार।